जैन साथियो वन्स अगेन वेलकम अगेन इन माई चैनल अनिला विएटर ब्लोग्स दोस्तों करता हूं कि आप लोग अपने घर पर स्वस्त होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों तो आज की वीडियो बहुत इंपोर्टन रहने वाली है जितने भी मेरे भारत के नागरिक ह है यह जितने भी सर्वीमेन है यह जितने भी सर्वीमेन है विडियो रहने होने जो नो शयन खोने करंब्लड करते हूं चैनक हो कौन मौत की सजा से रिहाई पाने वाले भारते नो पूर्व सैनिकों की रहाई को भारत के लिए एक बड़ी कुट निती जीत माना जा रहा है कतर में मौत की सजा पाने वाले इन आठ भारतियों को दोहा की एक अदालत ने रिहाद कर दिया था इन भारतियों की रहाई में भारतिय विदेश मंतर अले ने आहां भूमी का निवाई थी और मौत की सजा को जेल की सजा में परिवर्तित कराया था अब बात करते हैं कौन है ये आठ भारतिय नो सैनिक दरसल ये सभी सैनिक दोहा स्थित्प अल दहरा ग्लोबल टेक्नलोजी के साथ काम करते थे ये कमपनी ससस्तर बोलों और सुरक्षा अजेंशियों को परशिक्षन और अन्य सेवाएं पर दान करती है पिछले साल 28 दिसंबर को कतर की एक अदालत नहीं ने जासूसी के आरोपों में मौत की सजा सुना दी थी इसके बाद भारत सरकार एक्टिव मोड में आ गई और इन्हें राजनईक तोर पर साहिता दी गई भारत की अपील के बाद मौत की सजा को तीन साल से लेकर 25 साल तक की जेल की सजा सुनाई भारत की पैरवी और पीम मोदी के हच्षेप के बाद इन सभी भारते को रिहा कर दिया गया अब बात कर लते हैं रिहा हुए पूरुप सैनिकों में जो है कैप्टन नबतेज गिल सौरो बसीस्ट कमांडर पूरुनेंदु तिवारी अमित नाकपाल एके गुपता वीके बर गया था उन्हेंने नो सेनाकादमी से से उसनाक तक की उपाधी प्राप्त की और बाद में तमिलनाडू के बेलिंग्टन में डिफेंस सर्विसी स्टाफ कॉलेज में परशिक्षक के रूप में कार्यक किया अब बात कर लेते हैं को पर क्या आरोप लगे थे उसके बारे में बात कर लेते हैं इन सभी आठों पूर्ब जो है भारतिय नो सेनिकों को बीते साल अगस्त में गिरिफ्तार किया गया था इस पर कतर की जासुसी करने का अरोप लगाया था एक रिपोर्ट के अनुसार जो है भारतियों पर इसराइल के लिए जो है कतर के सब मरीन प्रोजेक किया था सरकार ने सभी अधिकारीयों की मदद के लिए काउनी विखलकों पर विचार करने का वादा किया था इसके बाद भारत ने मौत की सजा के खिलाप कतर की अपील अधालत पर की तरफ रुख square 28 दिसंबर को कतर की जो अपील अधालत ने मौत की सजा को कम कर दिया और उन्हें जेल की सजा सुनाई गई इसी बीच क्या हुआ नोसेना के जो पूरवधकारियों ने चिंतित परिजनों ने उनकी रिहाई और उनकी सुरक्षित वतन बापसी की गोहार लगाई जिसके बाद जो विदेश मंतराले ने अस्वासन दिया था कि वो सभी राजनेक चैनलों को जुटाएगा और उन्हें बापस जुलाने के लिए कानूनी साहिता की विवस्था करेगा कतर अदालत के फैसले को भारत के लिए एक बड़ी जो है कूट निदिक जीत भी माना जा रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि ये दुबाई के दुबाई में जो है COP28 सिखर समेलन के मौके पर प्रधान मंतरी जो नरेंदर मोदी की जो है कतर के अमीर सेक तमीम बिन हम थल थानी के स साथ मुलाकात के कुछ हफ्तों बाद आया है तब पीम मोदी ने कहा था कि उन्हें कतर में भारतिया समुद्याय की जो है बलाई पर चर्चा की थी आई होप आप लोगों तक यह जानकारी पहुंचे होगी और आप लोगों को पता लगया होगा वह कौन से आठ पूर्भ न